तीन अक्टूबर से नौरात्र की शुरुवात हो रही है। इस दोरान देजभर में नौरात्री पेहत धुमधाम से मनाई जाती है। इस दोरान देजभर में नौरात्र की शुरुवात हो रही है। तो इस बार माता रानी पालकी में सवार होके आएगी नौरात्र में। क्योंकि वैसे तो देभी मईया का बाहन शियं है। इसलिए उसे शियं वाहिनी भी कहते हैं। दुर्गामाता का तो जो नौरात्र में अपने बाहनों को बदल बदल के आती है। प्रतिवर्ष कभी हाथी में आती है तो कभी घोड़े में, कभी पालकी में तो कभी नौका में। तो इसके लिए जो हमारे नक्षत्रों के आधार पर और दिन के इसाब से अपने बाहनों के बदलते रहते हैं। जो इस बार है तो पालकी में शवार होके आएगी मातारानी गुरुबार को होने के वज़े से। इस संबंध में एक हमारे शाफ्त्रों में एक सुलोक है कि यदी शाशी शूर्य गजरूरा शनिभोमे तुरंग में गुरु शुक्रेत दौलायाम बुधे नौका प्रकीर दिता। अर्था यदी शोमबार और रभिवार को देवी मैया आए प्रथमन वरात्र के दिन अगर ये बार पड़े ये दिवस पड़े तो जो माता की सवारी होते हो हाथी की सवारी है बड़ा शुब माना जाता है। इसके बाद शनी भोमे तुरंगे में और शनी और मंगलवार के दिन आये तो घोड़े में शवार होके आती है तो यह अशुब माना जाता है इसके अलावा गुरुबार और शुक्रवार को यदि मातारानी का आगवन हो तो उस दिन जो है पालकी में या डोली दौलायाम शश तो उस समय जो है नौका में शवार होके मातारानी आजी है जैनिताल से तनुश मांडे की रपार्ट